Hello students, how are you? This is Shivam. Welcome to this channel. Oxford Junior English Grammar के इस सेशन में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्रीपोजिशंस के बारे में। इसके पहले मैंने noun, pronoun, adjective, verb, adverb वगैरह सब कुछ पढ़ा दिया है। अगर आपको पढ़ना है तो आप मेरे चैनल पे जाके पढ़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रीपोजिशंस। तो देखिए प्रीपोजिशंस जो है ये बहुत छोटा चैप्टर है और ये एक दिन में ही ख़त्म हो जाएगा, आज ही पढ़ लेंगे आप। तो देखिए प्रीपोजिशंस जो है ये करता क्या है, तो ये रिलेशंस जोड़ता है, ठीक है, रिलेशंस जोड़ता है। हाउ, तो देखिए यहाँ आप देख रहे होंगे सेंटेंस, पहले सेंटेंस पे ध्यान दीजिए। कह रहा है there is there is a cat on the table, ठीक है, ऑन द टेबल। बिल्ली कहाँ पे बैठी है? टेबल पे, यानी बिल्ली इससे चिपकी हुई है, ठीक है ना, बिल्ली इससे चिपकी हुई है टेबल से। तो वैसे ही I am writing with a pen, मैं कलम से लिख रहा हूँ, कलम से, ठीक है, कलम पकड़ के लिख रहा हूँ। He is going to him, वह उसके पास जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से ऑन विथ टू ये सब जो आप अभी देख रहे हैं, ये मैंने अभी उसको डिनोट भी किया था। ये सब क्या है? प्रोनाउन, सॉरी, ये सब क्या है? प्रीपोजिशंस हैं, ठीक है। तो ये कर क्या रहे हैं, तो मैं एक बार इसको रीड कर देता हूँ, उसके बाद मैं आगे समझाता हूँ। कहता है कि इन वाक्यों में ऑन, विथ और टू पर विचार करें। ये नाउन प्रोनाउन के पहले प्रयुक्त हुए हैं और इनमें से प्रयुक्त और इनमें से प्रत्येक उक्त नाउन या प्रोनाउन का जो संबंध वाक्य के दूसरे शब्द या शब्दों से है उसे दर्शाता है, ठीक है। ऑन जो है, ऑन कैट और टेबल के बीच के संबंध को दर्शाता है, जैसे आपने सेंटेंस देखा था, ठीक है। इसी प्रकार ये पेन जो है, पेन और writing, writing with a pen, ठीक है, किससे लिख रहे हैं जी? पेन से लिख रहे हैं, तो संबंध दर्शाता है विथ। यहाँ विथ क्या है? ये एक रिलेशन दर्शाता है एम राइटिंग और पेन के बीच का, ठीक है। पेन वह साधन है जिससे लिखने का कार्य हो रहा है, ठीक है। तो विथ हमने लगा दिया, तो कहा जा रहा है कि इससे, पेन से लिखा जा रहा है, ठीक है। तो डेफिनेशन अगर पढ़ा जाए तो प्रीपोजिशन वह शब्द है जो किसी नाउन या प्रोनाउन के पहले आकर उस नाउन या प्रोनाउन का संबंध वाक्य में प्रयुक्त किसी अन्य शब्द या शब्दों से कराता है, जैसा आपने ऊपर देखा था। यहाँ कुछ प्रीपोजिशंस दिए हुए हैं, आप इनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। वीडियो पॉज करके आप इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। In, into, on, it, to, in, into, on, at, to, with, without, of, among, between, under, over, below, near, after, before, for, up, since, from, by, behind, towards, about, T T C. इन सबों की हिंदी भी दी हुई है, अगर हो सके तो इसको एक जगह लिख के और इसको आप याद भी कर सकते हैं। कह रहा है कि प्रीपोजिशन प्रायः नाउन, प्रोनाउन, नाउन इक्विवेलेंट के पहले आता है, परंतु कुछ परिस्थितियों में इसका प्रयोग सेंटेंस या क्लॉज के अंत में होता है या हो सकता है। जैसे यहाँ देखें, प्रीपोजिशन वैसे तो दो वर्ड्स को जोड़ने का काम करता है, खास करके नाउन प्रोनाउन को। यहाँ देखिए, यहाँ एट आ रहा है बाद में, यहाँ एट ये क्या है, प्रोनाउन है। What are you looking at, तुम किस चीज़ को देख रहे हो। Who is she weeping for, वो किस लिए रो रही है, ठीक है। I know the house she lives in, मैं जानता हूँ वह घर जिसमें वो रहता है। तो एट, फॉर और इन सबसे लास्ट में आ रहे हैं, और ऐसे में ये क्या है जी, यहाँ पे ये प्रीपोजिशन है जो लास्ट में आते हैं। यहाँ देखिए, this is the room I slept in, I need something to write with, she likes being looked at, who is it for. यहाँ देख रहे हैं ना, ये जो बाद में भी प्रीपोजिशंस आ सकते हैं। तो यहाँ तो अभी जूनियर क्लासेस में आपको एलिमेंट्री प्रीपोजिशंस ही पढ़नी है, बहुत ज़्यादा टफ प्रीपोजिशंस नहीं है। हाँ, ये प्रीपोजिशंस आगे जाके आपके लिए थोड़ा टफ होगा जब आप करंट इंग्लिश ग्रामर पढ़ेंगे। सीनियर क्लासेस के लिए जो ग्रामर आती है करंट इंग्लिश ग्रामर, वहाँ पे आपको टफ प्रीपोजिशंस पढ़ना है। यहाँ पे तो सिर्फ एलिमेंट्री है, सिर्फ जानना है कि हाँ ये प्रीपोजिशन है। यहाँ देखिए कह रहा है कि एक ही वर्ड प्रयोग के हिसाब से किसी वाक्य में प्रीपोजिशन हो सकता है तो किसी दूसरे वाक्य में अन्य पार्ट्स ऑफ स्पीच। कैसे भाई, तो आइए देखते हैं। यहाँ देखिए, he is in the room, he is in the room, ठीक है, यहाँ ये प्रीपोजिशन है, जबकि कम इन यहाँ ये प्लेस बता रहा है, प्लेस।
एडवर्ब ऑफ प्लेस बता रहा है। आपने एडवर्ब पढ़ा है ना? अगर नहीं पढ़ा है तो चैनल पर जाके पढ़िए। एडवर्ब ऑफ प्लेस बता रहा है इन, तो यहाँ इन क्या हो गया? एडवर्ब हो गया। I have not seen this before, ठीक है, I have not seen this before, इसको मैंने पहले नहीं देखा था। और he stood before the gate, ठीक है, और वो गेट के सामने खड़ा है, ठीक है। यहाँ देखिए ये उल्टा यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है, यहीं पे उल्टा हो गया है, ठीक है, ये गलत यहाँ पे लिख दिया गया है। एक्चुअली ये जो I have not seen this before लिखा हुआ है ना, ये प्रीपोजिशन है, इसमें बिफोर, इसमें बिफोर प्रीपोजिशन है, यहाँ बिफोर आप देख रहे हैं एडवर्ब लिख दिया है, ये गलत हो गया है। जबकि he stood before the gate, जो गेट के सामने खड़ा है, यहाँ प्लेस बताया जा रहा है, he stood before the gate, यहाँ ये प्लेस बता रहा है, तो यहाँ पे जो प्लेस बता रहा है तो एडवर्ब ऑफ द प्लेस होगा, जबकि यहाँ पे ये गलत लिख रहा है, ये गलत लिख दिया है कि बिफोर प्रीपोजिशन है, ठीक है। तो इसको आप नेग्लेक्ट कर दीजिएगा, मैं जो बता रहा हूँ उसको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिफोर एडवर्ब ऑफ प्लेस हो जाएगा। अगला कह रहा है कि the train had started before, ठीक है, यहाँ पे the the train had started before we reached the station, ठीक है, यहाँ पे कंजंक्शन है, ठीक है। तो ये हर जगह पे एक ही वर्ड जो प्रीपोजिशन दिख रहा है वो प्रीपोजिशन हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। सेंटेंस में उसके यूज के हिसाब से हम लोग उसको समझ सकते हैं। और आप एडवर्ब पढ़ पढ़ चुके हैं तो मुझे लगता है कि आप एडवर्ब पहचान लीजिएगा। कह रहा है कि ऐसी परिस्थिति में आपको यह समझना है कि अभिष्ट वर्ड प्रीपोजिशन है या नहीं। इसके लिए आप याद रखें कि प्रीपोजिशन किसी नाउन या प्रोनाउन तथा वाक्य के दूसरे वर्ड या वर्ड्स के बीच संबंध जाहिर करता है, ठीक है, रिलेशन बताता है प्रीपोजिशन। जब आपको विभिन्न प्रीपोजिशंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रयोग को समझना और जानना है, जिनकी चर्चा इस पुस्तक में आगे यूज ऑफ प्रीपोजिशंस में की जाएगी। देखिए इसी बुक में, इसी आ, में आपको पढ़ना है यूज ऑफ प्रीपोजिशंस, ठीक है। यहाँ सिर्फ एलिमेंट्री था, सिर्फ आपको जान पहचान करवाई जा रही थी प्रीपोजिशन से। बच्चों अब ये आप समझ गए होंगे कि प्रीपोजिशंस क्या है और आप एक मतलब ओवरव्यू आपके पास है। तो यहाँ पे देखिए एक्सरसाइज 16 जो है इसको आपको बनाना है। आप क्या कीजिएगा कि वीडियो पॉज करके और इसको बनाइएगा और इसके आंसर्स मैं अलग अपलोड करता हूँ, तो आप पहले इसको बना लीजिएगा और बनाने के बाद इसके आंसर्स को आप बाद में मेरे एक्सरसाइज बनाने के बाद उससे आप अपने आंसर्स मैच कर सकते हैं मेरे चैनल पे जाके। कह रहा है कि encircle the prepositions used in this sentences, ठीक है? एनसर्किल करना है प्रीपोजिशंस को जो यूज किए गए हैं। यहाँ जैसे देखिए the book is on the table, यहाँ ऑन क्या है? प्रीपोजिशन है। ठीक है, यहाँ देखिए he is going to school, to क्या है? प्रीपोजिशन है। ठीक है, I am without a pen, I am without a pen, यहाँ विदाउट क्या है? प्रीपोजिशन। तो यहाँ पे आप इसको बनाइएगा और इसके आंसर्स जो हैं वो मैं अलग वीडियो में आपके लिए अपलोड कर दूंगा। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम लोग अगला चैप्टर भी पढ़ेंगे और उससे पहले हम लोग ये एक्सरसाइज पहले आप बना लीजिए और उसके बाद इस एक्सरसाइज का आंसर मैं अपलोड कर दूंगा। यहाँ पे आप इसको रोक के बना सकते हैं। उसके बाद ये है थर्टीन टू ट्वेंटी। तो प्रीपोजिशंस का the end हो गया। यूज ऑफ प्रीपोजिशन जब मैं पढ़ाऊँगा तब ये थोड़ा लंबा होगा वीडियो। आज के लिए इतना ही, thank you.